Hello friends, welcome you all on our YouTube channel smart exam preparation में dr satyendratripathi. दोस्तों आपको बता दूं कि आज का video बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है उन सभी लोगों के लिए जो लोग भी set exam देना चाहते हैं और assistant professor बनना चाहते हैं। दोस्तों बहुत सारे लोगों को चूँकि नहीं पता होगा set exam क्या होता है, फर्स्ट टाइम जो लोग सुन रहे होंगे उनके लिए बता देते हैं कि सेट जो होता है S E T state eligibility test, जो कि assistant professor के लिए जो है एलिजिबिलिटी होती है। और दोस्तों ये जिस भी स्टेट का सेट होता है, मतलब सेट यदि आप जिस स्टेट का क्वालिफाई करते हो उसी स्टेट में आप assistant professor बन सकते हो, वहाँ के स्टेट यूनिवर्सिटीज़ या फिर वहाँ के कॉलेजेस में, ठीक है। तो दोस्तों अब हम लोग आगे डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहले आपको बता देते हैं यहाँ पे सब्जेक्ट की लिस्ट। सब्जेक्ट आप अपना देख लें कि आपका सब्जेक्ट यहाँ पे अवेलेबल है या फिर नहीं है, जिससे कि आपको ये पता चल सके कि आपके काम का ये video है या फिर नहीं है। यदि आपके काम का ये video नहीं है तो चाहे तो आप वहीं से स्किप कर सकते हैं। और दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बात आपको बता देते हैं कि इस video में हम लोग बात करने वाले हैं सेट के लिए एलिजिबिलिटी क्या है, कौन कौन से सब्जेक्ट से लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, या उसके लिए जो है मतलब set exam के लिए एज, एज लिमिट क्या होती है, ठीक है, एप्लीकेशन फ़ी क्या है और सिलेबस आप कहाँ से देख सकते हो। इस तरह के जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप थंबनेल, थंबनेल पे भी जो है I think आप आ, देखे होंगे, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे जैसा कि सबसे पहले हम लोग सब्जेक्ट की बात कर लेते हैं, जैसा दिया हुआ है फर्स्ट जो सब्जेक्ट है यहाँ पे मैथमेटिकल साइंसेज, उसके बाद जो है फिजिकल साइंसेज, उसके बाद केमिकल साइंसेज। टोटल जो सब्जेक्ट की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे 25 सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। फोर्थ नंबर पे देख सकते हैं लाइफ साइंसेज, उसके बाद जो है हिंदी है, उसके बाद Gujarati, Sanskrit, history, sociology, economics, political science, English, education, psychology, library and information, library and information science, law, commerce, management, computer science and application. 20 number पे देख सकते हैं अर्थ साइंसेस, उसके बाद फिजिकल एजुकेशन, उसके बाद फिलॉसफी, उसके बाद होम साइंस, उसके बाद जो है ज्योग्राफी, और ट्वेंटी फिफ्थ नंबर पे देख सकते हैं सोशल वर्क, ठीक है। दोस्तों इस तरह से जो है ये 25 जो है सब्जेक्ट्स हैं टोटल जो है। अब हम लोग देखते हैं दोस्तों कि आखिर जो है कहाँ का ये आया हुआ है, ठीक है, ये कहाँ से जो है। तो दोस्तों ये GSET 2022 जैसा कि Gujarat state eligibility test for assistant professor, ठीक है, ये गुजरात सेट का जो है नोटिफिकेशन है। और दोस्तों यदि एग्ज़ाम डेट की बात करें तो जैसा कि दिया हुआ है ये संडे को 6 नवंबर 2022 को जो है एग्ज़ाम होगा, ठीक है। अब दोस्तों आगे जो है जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उनको हम लोग देख लेते हैं। इसमें गुजराती और इंग्लिश दोनों में जो है दोनों लैंग्वेज में ये दिया हुआ है, तो हम लोग इंग्लिश लैंग्वेज को जो है देखेंगे। जैसा कि देख सकते हैं इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन एंड डेट्स की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे जैसा कि ऑनलाइन फ़ी कलेक्शन की बात की गई स्टेप 1 जो है, और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टेप 2, ठीक है। तो इसमें जो है आप यदि रजिस्ट्रेशन की बात करें या फीस कले-, फीस कलेक्शन की बात करें तो 29 अगस्त 2022 से 28 सितंबर 2022 के बीच में जो है ये आ, मतलब आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हो, बोल सकते हो फ़ी पेमेंट कर सकते हो, ठीक है, जैसा कि दिया हुआ है। और दोस्तों इसमें आगे फिर दिया हुआ है जैसे कि ये रेड कलर से इसमें शो किया है, the payment of examination fee step 1 and online registration step 2 for G set examination is mandatory, मतलब दोनों स्टेप जो है मैंडेटरी है, आ, ये अंडरस्टूड भी है वैसे, ठीक है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं कि 6 नवंबर 2022 से इसका जो है, ठीक है। और आगे बात की गई दोस्तों इसमें जो है जैसा दिया है the date of examination examination is tentative and subject to change, ठीक है। मतलब ये जो है ये टेंटेटिव डेट दिया हुआ है, ये चेंज भी हो सकता है। दोस्तों ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें, ठीक है, तो ये तीन घंटे का होगा, साढ़े नौ बजे मॉर्निंग से साढ़े बारह बजे दोपहर तक। और टाइमिंग ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो पेपर फर्स्ट इसमें जैसा दिया है वन आवर का होगा और ये नाइन थर्टी ए एम से टेन थर्टी ए एम तक। पेपर सेकंड की बात करें तो टू आवर का होगा, टेन थर्टी ए एम से ट्वेल्व थर्टीन थर्टी ए एम तक, मतलब साढ़े दस बजे सुबह से साढ़े बारह बजे दोपहर तक पेपर सेकंड होगा। वेबसाइट की बात करें तो दोस्तों एक बार आपको वेबसाइट बता देते हैं, जिससे कि आप डिटेल्स यहाँ से भी जा कर के देख सकें। ये जिस नोटिफिकेशन की बात करें हम लोग, W W W dot Gujarat set dot A C dot in, ठीक है। एक दूसरी वेबसाइट और भी है W W W dot Gujarat set dot in, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से ये वेबसाइट्स हैं, यहाँ पे आप जा कर के डिटेल्स जो है देख सकते हैं। अब जो हमारे अकॉर्डिंग इसमें इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है दोस्तों उसको हाईलाइट किया हुआ है। आप बाकी जो है खुद से सारे पॉइंट्स को आप अच्छे से पढ़ने, फॉर्म फिलअप करने से पहले जो है, ठीक है। और दोस्तों जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं ये सेवन नंबर पे जैसा इसमें दिया हुआ है, ठीक है, इसमें बात की गई है the candidate of other states that is other than Gujarat state belonging to reserve category shall be treated as general category candidates, ठीक है। मतलब अदर स्टेट के जो कैंडिडेट्स हैं, आ, मतलब अदर देन गुजरात स्टेट के, जो गुजरात स्टेट के नहीं हैं और वो बिलोंग करते हैं रिजर्व कैटेगरी के, तो उनको जो है यहाँ पे जनरल कैटेगरी में ट्रीट किया जाएगा, ठीक है। फिर एट नंबर पे दिया हुआ है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसा दिया है candidate should note that the printout of online application form, fee receipt or any other document should not be sent to Gujarat State Office Vadodara, ठीक है। मतलब आपको किसी भी तरह का जो है, जैसे यहाँ पे बात की गई है कि प्रिंट आउट फॉर्म में जो है आपको चाहे वो एप्लीकेशन फॉर्म हो, फ़ी पेमेंट रिसिप्ट हो, ठीक है, या अदर डॉक्यूमेंट जो भी हैं उसको आपको सेंड करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, गुजरात सेट ऑफिस को। फिर आगे इसमें दोस्तों जैसा दिया है brief advisory regarding COVID nineteen pandemic, तो दोस्तों इसको एक बार आप लोग देख लेना, ठीक है। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के रिगार्डिंग जो है यहाँ पे कुछ यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, एडवाइजरी दी गई है, तो इसको आप देख लें। फिर आगे दोस्तों आगे हम लोग इसमें बात करें जनरल इंस्ट्रक्शंस में, तो इसमें जो है कुछ इंपॉर्टेंट बात दी गई है, जैसा फर्स्ट नंबर पे दिया है एग्जामिनेशन फ़ी पेमेंट करने से पहले जो है और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने से पहले जो है आप सारे ये पूरा जो है इन्फॉर्मेशन बुलेटिन को अच्छे ढंग से पढ़ लें, ठीक है। कैंडिडेट्स को जो है ये मतलब एडवाइस दिया गया है कि आप पहले पढ़ लें, समझ लें, सेटिस्फाई हो लें, तभी आपको एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करना चाहिए, ठीक है। जैसा कि आगे दोस्तों यहाँ पे सेकंड नंबर पे जैसा दिया हुआ है, on behalf of the Gujarat state the Maharaj Maharaja Shivaji Rao University of Baroda Vadodara the nodal agency announces holding of the 16 Gujarat state test, uh, Gujarat state eligibility test on Sunday 6th November 2022 for determining the eligibility of Gujarat state's candidate for assistant professor in universities and colleges of Gujarat state in 25 subjects and uh, at 11 centers spread across Gujarat state. ठीक है, तो दोस्तों जैसा कि ये दिया हुआ है कि ऑन बिहाफ ऑफ जो है गुजरात स्टेट, ये यूनिवर्सिटी जो है महाराजा शिवाजी राव यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ोदरा, बड़ौदा, बड़ोदरा जो है ये नोडल एजेंसी जो कि अनाउंस करती है, ये सोलहवां गुजरात स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट जो है ये संडे को सिक्स नवंबर 2022 को, ठीक है, आ, ये चूँकि जैसा दिया हुआ है कि ये एग्ज़ाम की बात की ट्वेंटी फाइव सब्जेक्ट्स में और एलेवन सेंटर्स पे जो है पूरे गुजरात में होगा। जो कि ये सेट एलिजिबिलिटी की बात करें हम तो जैसा कि आपको पता है कि assistant professor के लिए जो है एलिजिबिलिटी है, जो कि आप उस स्टेट के स्टेट यूनिवर्सिटीज़ या फिर कॉलेजेस में assistant professor बन सकेंगे। ठीक है, तो आगे फिर बात करें फोर्थ नंबर पर जैसा दिया हुआ है the result of G GSET to be held on 6 November 2022 Sunday will be made available on the GSET website. The result of the GSET to be held on, ठीक है, ये रिजल्ट की बात की गई है दोस्तों यहाँ पे जैसा दिया हुआ है कि 6 नवंबर 2022, ठीक है, आ, मतलब आगे बात की गई इसमें दोस्तों जैसा कि दिया हुआ है the result of the GSET to be held on 6 November 2022 Sunday will be made available on the GSET website. ठीक है, वेबसाइट यहाँ पे दी हुई है as and when it is declare. ठीक है, मतलब जब रिजल्ट डिक्लेयर होगा, जो एग्जाम 6 नवंबर 2022 को होने वाला है, इसका रिजल्ट जब डिक्लेयर होगा तो ये जो वेबसाइट्स हैं इन पे जो है अवेलेबल होंगी। ठीक है आ, दोस्तों आगे फिर बात करें सेवन नंबर पे, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं the candidate of Gujarat state belonging to S C और एस टी और पी पी डब्ल्यू डी और वी एच और socially and economically background background class non creamy layer third gender, economically weaker section uh, will be given such special concession as may be decided by the agency. ठीक है, एजेंसी के द्वारा जो है जो डिसाइड किया गया होगा आ, वो जो है आ, मतलब उसके अकॉर्डिंग जो है ये कैंडिडेट्स जो कि इन कैटेगरीज के हैं, ठीक है, उनको जो है स्पेशल कंसेशन जो है प्रोवाइड किया जाएगा। और दोस्तों एट नंबर पे जैसा दिया हुआ है यहाँ पे फ्रेंड्स एट नंबर पे जैसा कि दिया है यहाँ पे देख सकते हैं the candidates of other states that is other than Gujarat state belonging to reserve category shall be treated as general category candidate. ये पहले ही हम लोग इसे बात कर चुके हैं कि जो uh, गुजरात स्टेट के अलावा मतलब अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं और बिलोंग करते हैं रिजर्व कैटेगरी से, तो उनको ट्रीट किया जाएगा जनरल कैटेगरी के जैसे। ठीक है, अब दोस्तों आगे जो है बहुत सारी इंपॉर्टेंट इसमें बातें दी हुई हैं, जैसे सब्जेक्ट की लिस्ट की यदि बात फ्रेंड्स इसमें चूँकि सब्जेक्ट की लिस्ट हम लोग देख चुके हैं, लेकिन एक इंपॉर्टेंट जो पॉइंट इसमें मिस हो गया था, जैसे कि ये मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर जो दिया हुआ है इसको एक बार आप देख लें। बहुत सारे लोगों की एक क्वेरी रहती है कि सर set exam जो जिस स्टेट का होता है तो वो मीडियम क्या रहेगा, मतलब या फिर किस लैंग्वेज में पूछा जाता है जो क्वेश्चन पेपर जो रहता है। तो दोस्तों उसके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे जैसे है आप देख सकते हैं, जैसे अलग अलग सब्जेक्ट की बात करें हम लोग तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर दिया हुआ है। जैसे मैथमेटिकल साइंस की बात करें तो इंग्लिश में ये रहेगा, फिजिकल साइंसेज इंग्लिश में रहेगा, मतलब ये जो साइंस के सब्जेक्ट्स हैं सब दिया हुआ है जनरली आप देख सकते हैं इसमें जो दिया हुआ है, जैसे केमिकल साइंसेज भी, लाइफ साइंसेज भी इंग्लिश इंग्लिश में दिया है। हिंदी जो है ये चूँकि लैंग्वेज है तो ये हिंदी में, गुजराती गुजराती में, संस्कृत संस्कृत में। लेकिन हिस्ट्री की बात करें तो जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे इंग्लिश और गुजराती दोनों में रहेगा। सो सोशियोलॉजी जो है ये भी इंग्लिश और गुजराती में रहेगा, इकोनॉमिक्स इंग्लिश एंड गुजराती में। ऐसी आप अपने सब्जेक्ट का जो है ये पूरे ये जैसे लिस्ट 25 टोटल सब्जेक्ट्स की लिस्ट दी है, यदि आपका सब्जेक्ट है तो आप देख लें कि किस में जो है ये मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर क्या रहेगा, ठीक है। और दोस्तों इसके आगे पीजी कोर्स दिया हुआ है, पीजी सब्जेक्ट्स दिया हुआ है, तो आप देख लें कि मतलब आपने कौन सा कोर्स किया हुआ है और आप जो है जैसे पीजी का आपका सब्जेक्ट क्या रहा है, ये सब्जेक्ट नेम के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। ठीक है, ये सेंटर्स की लिस्ट आप एक बार देख लेना यहाँ पे जो है, ठीक है। अब दोस्तों आगे जो है इसमें हम लोग बात करें फ़ी की, तो ये नाइन हंड्रेड रुपीज़ जो है फ़ी रखी गई प्लस बैंक चार्जेस, ये जनरल या फिर जनरल ई डब्ल्यू एस या एस ई बी सी मतलब नॉन क्रीमी लेयर कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। और rupees seven hundred plus bank charges रखा गया है एस सी और एस टी और थर्ड जेंडर कैंडिडेट्स के लिए। और रुपीज़ हंड्रेड मतलब सौ रुपये फ़ी रखी गई plus bank charges P W D, इसमें जो है पी एच और वी एच कैंडिडेट्स हैं उनके लिए। मोड ऑफ पेमेंट की बात की तो दोस्तों इसको आप एक बार आप लोग देख लेना। और आगे अब हम लोग देखें जैसे कंडीशन ऑफ एलिजिबिलिटी की बात करें तो जैसा दिया हुआ है फर्स्ट नंबर पे यहाँ पे जैसे देख सकते हैं, फर्स्ट पॉइंट जो दिया है, only those candidates are eligible to appear in GSET who have completed और studying in the final year of UGC specified master degree in a subject of GSET, ठीक है। मतलब gset में जो सब्जेक्ट्स दिए हुए हैं उन सब्जेक्ट्स में आ, जो कैंडिडेट मतलब मास्टर डिग्री या तो कंप्लीट कर लिए हैं या फिर जो फाइनल ईयर में हैं जो कि मतलब यूजीसी स्पेसिफाइड मास्टर डिग्री की बात की गई है, ठीक है। तो दोस्तों आ, जो लोग जो है मास्टर डिग्री कर चुके हैं या फिर जो है फाइनल ईयर में मतलब हैं तो वो लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जैसा आगे फिर आप देखें तो इसमें दोस्तों ये जो फिर हाईलाइट हाईलाइट जो मैंने पॉइंट पॉइंट किया हुआ है जिसे देख सकते हैं, आ, ये फिर से वही बात की गई है कि जो लोग अदर स्टेट के हैं उन, ठीक है, और कैटेगरी में यदि आते हैं, ठीक है, तो उनको उनके लिए बात की गई है। फिर दोस्तों यहाँ पे आगे देख सकते हैं जैसा दिया हुआ है एक इंपॉर्टेंट बात कि जनरल या अनरिजर्व या जनरल ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट हैं जो लोग एटलीस्ट 55% मार्क्स जो हैं मतलब विदाउट राउंडिंग ऑफ जो है मास्टर डिग्री में जो लोग कंप्लीट किए हों या इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन जो है कोई आ, किसी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशन के द्वारा जो कि यूजीसी के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड हो, ठीक है। कैटेगरी के लिए यहाँ पे आगे बात की गई जैसा दिया हुआ है, the socially and educationally background class belonging to non creamy layer और एस सी और एस टी और पी डब्ल्यू डी, ठीक है, और वी एच।
हाँ, वी एच कैंडिडेट या थर्ड जेंडर कैंडिडेट, तो उनके केस में दिया है कि एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट उनका जो है विदाउट राउंडिंग ऑफ जो है मार्क्स होना चाहिए, ठीक है। मतलब फिफ्टी परसेंट एटलीस्ट जो है कंप्लीट उनका होना चाहिए मास्टर डिग्री में। तो वो या या जो है इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन को जो है मास्टर डिग्री के, तो वो लोग जो है जी सेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिर आगे बात की गई है दोस्तों, जैसा कि ये उन कैंडिडेट के लिए जो अपीयरिंग कैंडिडेट है, मतलब जो जिनका भी मास्टर डिग्री कंप्लीट नहीं हुआ है, तो उनके केस में जो है यहाँ पे एलिजिबिलिटी दी गई है। जैसे वे कैंडिडेट जो मास्टर डिग्री या मतलब मास्टर डिग्री या उसके इक्विवेलेंट कोर्स को जो है कर रहे हैं, ठीक है, मतलब जो एग्ज़ाम में आ, जैसा दिया हुआ है कि आ, candidates who have appeared for their qualifying master degree final year examination and whose result is still awaited or candidates whose qualifying examination have been delayed may also apply for GSET examination, ठीक है। मतलब जो लोग फाइनल ईयर का एग्जाम मास्टर डिग्री का दे चुके हैं या फिर जो है आ, मतलब और उनका अभी रिजल्ट नहीं आया है, ठीक है, या फिर जो है आ, जो लोग मतलब आ, ये एग्ज़ाम मतलब मास्टर डिग्री कर रहे हैं फाइनल ईयर में है, तो वो लोग जी सेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ जो है कंडीशंस दी गई हैं कि जैसे However, such candidates will be admitted provisionally and shall be considered eligible for eligibility of assistant professor only after they have passed their master degree or equivalent examination with at least 55% marks और uh, uh, फिर दिया है कि 50% marks in case of uh, ये कैटेगरी के केस में जैसा दिया है S C B C belonging to non creamy layer या एस सी या एस टी या फिर पी डब्ल्यू डी, ठीक है, इसमें पी एच और वी एच की बात की है, थर्ड जेंडर कैटेगरी की बात की गई है। तो दोस्तों कहने का मतलब कि यदि आप फाइनल ईयर में हो, फाइनल ईयर एग्जामिनेशन आप दे चुके हो या फिर फाइनल ईयर में आप हो मास्टर डिग्री में, तो आपको जो है प्रोविजनली यहाँ पे एडमिटेड किया जा रहा है, लेकिन आपको आ, मतलब पचपन परसेंट मार्क्स के साथ यदि आप जनरल कैटेगरी में हो तो उस केस में आपको लाना होगा कम से कम, और फिफ्टी परसेंट मार्क्स जो हैं अब बाकी कैटेगरी की बात जो यहाँ पे की गई है तो उनके केस में लाना रहेगा, तभी मतलब आप जो है आ, मतलब एलिजिबल हो पाओगे बाद में जो है, ठीक है। तो इसको एक बार आप अच्छे से पढ़ लेना। फिर एज लिमिट की बात करें तो दोस्तों जैसा दिया हुआ है क्लियरली यहाँ पे जो है कि there is no age limit applying in G SET for eligibility of assistant professor, ठीक है। मतलब जी सेट में अप्लाई करने के लिए कोई एज लिमिट का बाउंडेशन नहीं है, एज लिमिट मतलब नहीं है यहाँ पे, एज लिमिट नहीं है, ठीक है। आ, बहुत सारे कैंडिडेट्स ये पूछते रहते हैं कि सर यहाँ मतलब जी सेट के लिए मतलब किसी भी सेट के लिए, set exam के लिए जो है आ, एज लिमिट क्या होती है, ठीक है। तो यहाँ पे ये दिया हुआ है जैसा कि आप देख सकते हैं, दिया, दिया था। फ्रेंड्स यहाँ पे एग्जाम स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें, मतलब पे, पेपर जो है किस तरह का रहेगा, तो दोस्तों यहाँ पे पेपर का पैटर्न तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसा कि दिया है G SET examination will consist two marks, two papers, ठीक है, दो पेपर्स होंगे यहाँ पे जी सेट एग्जामिनेशन में। और ये जो पेपर्स होंगे ये objective type multiple choice questions होंगे। और यहाँ पे पेपर फर्स्ट पेपर सेकंड की बात की गई है, मार्क्स दिया है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस दिया हुआ है, ड्यूरेशन दिया है और टाइम दिया हुआ है, ठीक है।
आ, दोस्तों जैसे कि पेपर फर्स्ट की बात करें तो हंड्रेड मार्क्स का होगा और फिफ्टी जो है क्वेश्चंस होंगे, सारे कंपलसरी होंगे, ठीक है, और ये वन आवर का पेपर होगा। फिर पेपर सेकंड की बात करें तो ये टू हंड्रेड मार्क्स का होगा, हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, कंपलसरी सारे होंगे, और ये जो हो, होगा टू आवर का ये पेपर होगा। ओवरऑल यदि बात करूँ तो थ्री थ्री आवर का जो है पेपर होगा, ठीक है। और दोस्तों जैसा कि आगे यदि बात करें हम लोग जैसे पेपर फर्स्ट की, तो इसमें जो है फिफ्टी जो ऑब्जेक्टिव टाइप कंपलसरी क्वेश्चंस होंगे, ये प्रत्येक क्वेश्चन जो होंगे टू मार्क्स के होंगे। और आ, इसमें जो है ये जो क्वेश्चंस होंगे किस तरह के होंगे, तो जनरल नेचर के जैसा दिया हुआ in intended to assess teaching और research aptitude of the candidate, मतलब कैंडिडेट के teaching या research एप्टीट्यूड को मतलब एसेस करने के लिए जो है ये पेपर होता है। और इसमें जो है बेसिकली किस तरह के क्वेश्चंस होंगे, तो रीजनिंग एबिलिटी एबिलिटी के होंगे, कॉम्प्रहेंशन होंगे, डाइवर्जेंट थिंकिंग होंगे और जनरल अवेयरनेस जो है कैंडिडेट के चेक करने के लिए होंगे, ठीक है। मतलब इस तरह के क्वेश्चंस यहाँ पे। पेपर सेकंड की बात करें तो इसमें जो है ये hundred objective type compulsory questions होंगे और ये टू मार्क्स के प्रत्येक क्वेश्चन होंगे। और जो सब्जेक्ट आप सेलेक्ट किए रहोगे, मतलब यहाँ पे set exam के लिए जिसके लिए आप अप्लाई करोगे उस सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस ये हंड्रेड जो है क्वेश्चन पेपर सेकंड के होंगे, ठीक है। अब आगे हम लोग देखें तो दोस्तों ये एक इंपॉर्टेंट बात और दी है कि यहाँ पे जो है निगेटिव मार्किंग जो है नहीं होंगे, किसी भी गलत क्वेश्चन के लिए निगेटिव मार्किंग नहीं है। जैसा दिया there are no negative marks for incorrect answers. अब दोस्तों आगे हम लोग देखें जैसा दिया है provisions for person with disability, यदि आप पे अप्लाई होता है तो इसको आप देख लेना एक बार जो है। इसमें syllabus of GSET examination की बात करें दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके एक बार देख लेते हैं। जैसा दिया है कि syllabus for GSET examination will be the same as UGC और C S I R NET, ठीक है। जो UGC या C S I R NET का जो सिलेबस होता है, ठीक है, वही जो है gset exam का सिलेबस होगा। अब ये डिपेंड करता है कि आपका सब्जेक्ट जो है आ, किस मतलब UGC में आता है या CSIR में, उसके अकॉर्डिंग आप सिलेबस देख लेना। जैसा आगे फिर बात की गई है syllabi for all Gujarat SET subject can be downloaded from the GSET website. GSET website जैसा यहाँ पे दिया हुआ है W W W dot Gujarat set dot A C dot in, यहाँ से जो है आप ये सारे सिलेबस आप यहाँ से जा करके डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट बात दी गई है कि जो साइंस सब्जेक्ट्स हैं जैसे मैथमेटिकल साइंसेज है, physical sciences, chemical sciences, life sciences and earth sciences, the syllabus is same as the C S I R NET, ठीक है। इनके सिलेबस जो है C S I R NET का जो सिलेबस है वो सेम uh, वही रहेगा। और आगे बात की गई however the examination pattern will be same as the UGC NET described above. जो ऊपर जैसे कि UGC NET के अकॉर्डिंग जो पेपर का पैटर्न, जो एग्जाम का पैटर्न दिया हुआ है वो उसी के अकॉर्डिंग जो है इन सब्जेक्ट्स के भी पेपर रहेंगे, ठीक है। तो ये आप हाँ, एकदम अच्छे से इसको पढ़ लेना, ठीक है। तो फिर दिया है कि for all other subjects the syllabus is same as the UGC NET. बाकी अदर सब्जेक्ट्स के लिए जो इनके अलावा जो सब्जेक्ट्स हैं जैसे उनके लिए जो है UGC NET का जो सिलेबस है वही सेम सिलेबस रहेगा।
फिर आगे दोस्तों यहाँ पे जैसे बात ये procedure and criteria for declaration of result, इसको एक बार आप देख लेना, ठीक है। आ, इसमें हॉल टिकट के बारे में दिया है, तो दोस्तों ये भी जो है आप फॉर्म फिलअप करोगे बाद में जब आप एग्ज़ाम देना रहेगा उस टाइम आवश्यकता होगी, तो दोस्तों इसको भी एक बार आप देख लेना। फिर आगे बात ये how to apply, application to be submitted online, ठीक है। ऑनलाइन आपको जो है एप्लीकेशन सबमिट करना है और यहाँ पे जैसे कि टू मैंडेटरी जो है स्टेप्स दिए हुए हैं, जो ज़रूरी स्टेप्स हैं, दो स्टेप रहेंगे। जैसे स्टेप वन जो है पेमेंट, ये पे एग्जामिनेशन फ़ी, पहला जो है एग्जामिनेशन फ़ी आपको पे करना रहेगा और स्टेप टू दिया हुआ है register online for GSET examination, ठीक है। और दूसरा स्टेप जो दिया हुआ है कि आपको जो है रजिस्टर करना होगा ऑनलाइन जी सेट एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। दोस्तों अभी हम लोग चलेंगे यहाँ पे सेट का जो वेबसाइट है उसके वेबसाइट पे भी देखिए कि कहाँ से इस नोटिफिकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो उसको भी चल के एक बार हम लोग देख लेंगे कि आप जा कर के खुद से जो है ये पूरा जो नोटिफिकेशन है इसको डाउनलोड कर लें, पढ़ लें, समझ लें, सेटिस्फाई हो लें। और यदि आपको लगता है कि इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहिए तभी आप अप्लाई करें, अदरवाइज़ न करें, ठीक है। दोस्तों अब हम लोग चलेंगे अभी जो है जो सेट की वेबसाइट है वहाँ पे। और दोस्तों यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं इस नोटिफिकेशन में, तो इसको भी एक बार आप लोग ज़रूर से जो है देख लेना, ठीक है। तो दोस्तों इसमें देख लेते हैं कुछ और तो इंपॉर्टेंट बात नहीं रह गई। तो दोस्तों ये लास्ट पेज इस तरह से जो है, अब हम लोग चलते हैं set exam की ये जो वेबसाइट है गुजरात SET Exam की, उस पर जो है एक बार चल के देख लेते हैं कि नोटिफिकेशन कहाँ से आप जा कर के देख सकते हैं। फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं ये गुजरात सेट की वेबसाइट पे इस समय हम लोग हैं। इसकी वेबसाइट Gujarat set dot in, ठीक है, ये जो है इसकी वेबसाइट पे है। दोस्तों यहाँ पे जैसे कि ये गुजराती में दिया हुआ है, आप इसको इंग्लिश वेबसाइट में भी यहाँ पे क्लिक करके आप कर सकते हो। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जैसा दिया हुआ है Gujarat state eligibility test GSET for assistant professor, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जब आप इसमें जो है नीचे आओगे तो यहाँ पे जा कर के आप जैसे information bulletin GSET 2022 की बात की गई है, यहाँ पे जो है आप क्लिक करके इसको जो है देख सकोगे, ठीक है। तो यहाँ से जा करके आप देख सकते हो। और नोटिफिकेशन जी सेट 2022 दिया हुआ है, तो इसको भी एक बार आप देख लें, ठीक है। यहाँ पे important dates GSET 2022 के लिए ऑलरेडी दिया हुआ है, इसको भी आप जैसा कि देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों जैसा कि ये दिया हुआ है two mandatory step of GSET registration के लिए जो है जैसा दिया हुआ है स्टेप वन पे एग्जामिनेशन फ़ी और स्टेप टू दिया है register online for GSET, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये जो है यहाँ से ये इन्फॉर्मेशन सारे आप देख सकते हैं, ठीक है। फ्रेंड्स एक और इम्पोर्टेंट बात आपको बता देते हैं कि यदि आप SET Exam की प्रिपरेशन कर रहे हो या नेट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर PhD एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, तो दोस्तों उससे रिलेटेड कई सारे वीडियोस हमारे YouTube चैनल पे ऑलरेडी अवेलेबल है। वो वीडियोस आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं। तो चाहे तो उन वीडियोस को आप हमारे चैनल के पेज या चैनल के प्ले लिस्ट से जाकर के देख सकते हैं, या कोशिश करेंगे कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जो है उन सारे वीडियोज़ के लिंक आपको प्रोवाइड कर देंगे, जिससे कि इजीली आप उन सारे वीडियोज़ को देख सकेंगे।
दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज का video आप सभी लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। दोस्तों यदि आपको आज का video यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो जरूर से इस video को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स पर भी शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बेनिफिट हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल सके। और दोस्तों इस तरह के अपडेट से अपडेट रहने के लिए चाहे तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इस तरह के अपडेट कोशिश होती है कि हमेशा जो है अपडेट करें। जैसे कहीं भी नेट सेट या slet exam से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन होती है, कोई एप्लीकेशन फॉर्म आता है, या फिर जो है Phd एडमिशन से रिलेटेड किसी भी यूनिवर्सिटी का, स्टेट या सेंट्रल यूनिवर्सिटी का कोई नोटिफिकेशन आता है या फॉर्म आता है, तो दोस्तों उसको भी कोशिश करते हैं अपडेट करने की। और या फिर assistant professor, associate professor या प्रोफेसर से रिलेटेड या research से रिलेटेड कोई वैकेंसीज आती हैं तो कोशिश होती है कि वो सारे अपडेट जो है higher education से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन कोशिश होती है कि अपडेट करें। तो दोस्तों इस तरह के सारे अपडेट से अपडेट रहने के लिए जैसा कि मैंने बताया, आप चाहें तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट video में हम लोग मिलेंगे किसी अदर इन्फॉर्मेशन के साथ। दोस्तों इतना पेशेंस के साथ आज का video वॉच करने के लिए thank you, thank you so much friends.